Hello and welcome friends सवाल इस बात को लेकर के कि Python को save कैसे किया जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर आप Python को save करते हैं देखिए अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ save as करते हूँ save as के लिए आप Ctrl Shift S भी प्रेस कर सकते हैं तो यह save as हो जाएगा अब यहाँ पर कोई भी file का आप नाम दीजे तो यहाँ पर अप जब देखेंगे तो extension तो इसका .py लगा ही हुआ है तो .py लगाने से extension तो लगी जाएगा तो फिर तो यह चलेगा ही चलेगा तो जैसे run करवाएंगे तो यह program run हो जाएगा यह पहाड़ा print कराने का program है तो यह table run हो गया ठीक है अब कोई नया program लिखते हैं जैसे माल लिजे कुछ भी लिख लेते हैं जैसे माल लिजे यहाँ पर मैं लिखता हूँ यहाँ पर एक string दे देता हूँ मैं लाइक मैं दे देता हूँ TSI यह दे दिया हमने और इसे डवनिटेट कोट्स में लिखा है मैंने कुछ इस तरीके से enterprise करके नीचे आते हैं और A को print करवा देते हैं तो यह लिखा print और A को print करवाईएगा आप देखिए A को print करवाने का मतलब यह है कि A में लिखी हुई value प्रिंट हो जाएगी और यहाँ पर अगर डवनिटेट कोट्स दे देते हैं आप देखिए डवनिटेट कोट्स देते हैं खाली A प्रिंट हो जाएगा बात समझ मैं आरी एक नहीं यह हो गया अब इसको save कर दीजे जैसे मालीजे इसको save कर रहा हूँ अब जैसे मालीजे save कर दीजे हमने II.py अब .py लिख दीजे चाहिए पूरा THON लिख दीजे क्या यह चलेगा प्रोग्राम हाँ चलेगा देखिए उपर नाम देखिए क्या दिखा रहा है जब आप PY लिख देंगे तो वो PY तो Python के फाइल की extension होती है तो ले लेगा PY automatically तो यह देखिए चलाएंगे तो चलेगा देखिए A प्रिंट हो रहा है हमको A नहीं प्रिंट कराना हमें आपका देखिए इंडिया हो जाएगा आपका देखिए इंडिया हो जाएगा हो गया